हाय एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Daily Updates Engineering में। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं WCL के Miningsirdar के पेपर के बारे में। आज 24 अप्रैल 2022 है। आज जो है 12 बजे से लेकर के 2 बजे तक WCL का Miningsirdar का पेपर कंडक्ट किया गया। दोस्तों इसमें एक चौंकने वाली बात यह है कि ये जो क्वेश्चन पेपर था, ये जो हमारी एमसीक्यू की बुक है ना, उसमें से 95 क्वेश्चन दोस्तों आए हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसा हमने एमसीक्यू बुक लिखा हुआ है, सेम टू सेम क्वेश्चन जो है WCL के एग्जाम पेपर में कॉपी कर दिए गए हैं। इसको लेकर के मैं आप लोगों को पूरी जानकारी देना चाहता हूं। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक बड़ी इन्फॉर्मेशन दे दूं कि अगर आप लोग Mining की कोचिंग करना चाहते हैं तो 1 मई 2022 से हम एक न्यू बैच स्टार्ट करने जा रहे हैं Mining की कोचिंग के लिए। आप लोग मेरे साथ ज्वाइन कर सकते हैं और आप लोग अच्छी तैयारी कर सकते हैं। इसके अलावा Mining के हमारे पास Mining के ओवरमैन, Miningsirdar के नोट्स अवेलेबल है, जिसके माध्यम से आप 100% एग्जाम को कवर कर सकते हैं। 100% दोस्तों हम इसलिए कह सकते हैं क्योंकि जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर पेपर देख सकते हैं, यह क्वेश्चन जो है आपका Miningsirdar का है। इसमें पहला क्वेश्चन पूछा गया था WCL में कि Mines Act is applicable on, Mines Act जो है कहाँ कहाँ लागू होता है, कोल माइंस पर, मेटल पर, ऑयल पर। तो इस, और इसके बाद है next option all of this, तो इसका राइट आंसर होगा ऑल ऑफ दिस। दोस्तों चौंकने वाली बात तो यह है कि हमारी जो एमसीक्यू की बुक है ना, उसमें पहला क्वेश्चन यही लिखा हुआ है, हमने लिखा हुआ है, जो कि आपको सेम टू सेम मिलेगा, पहला ही क्वेश्चन है। दूसरा है duty and responsibility of agent, management, control, supervision and direction, all of this. तो इसका राइट आंसर है ऑल ऑफ दिस, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। यह हमारी बुक में पांचवें नंबर पर यह क्वेश्चन लिखा हुआ है। जी हाँ दोस्तों, हमारी बुक जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है आपके लिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है minimum age of the person underground mines is the Mines Act 1952 training और अप्रेंटिसशिप, यानी कि जो माइंस में ट्रेनिंग और अप्रेंटिसशिप के लिए व्यक्ति जाते हैं ना, बच्चे जाते हैं, तो उनकी एज क्या होनी चाहिए, तो उनकी एज होनी चाहिए 16 ईयर मिनिमम। नेक्स्ट क्वेश्चन है minimum duration absent of the reportable injury, तो इसका राइट आंसर होगा option number D, more than 72 hours, यानी कि 72 घंटे से ज़्यादा जो काम पर ना लौटे वो रिपोर्टेबल इंजरी है। ये हमारे क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर 24 में लिखा हुआ है हमारी एमसीक्यू बुक में। नेक्स्ट है अपना week as per Mines Act 1952। Week का मतलब होता है 7 डेज। जी हाँ दोस्तों, 7 डेज होता है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। यह भी जो है हमारे एमसीक्यू बुक में लिखा हुआ है। नेक्स्ट है stripping ratio is a stripping ratio, यानी कि 1 टन कोल निकालने कर अपना ओवरबर्डन जितना क्यूबिक मीटर निकालना पड़ता है, ऑप्शन नंबर सी, 1 टन कोल निकालने के लिए जितना ओवरबर्डन निकालना पड़ता है उसको बोलते हैं स्ट्रिपिंग रेशियो। नेक्स्ट है आईएमई का फुल फॉर्म। आईएमई का फुल फॉर्म होता है इनिशियल मेडिकल एग्जामिनेशन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है अपना क्वेश्चन कि हु माइंस को ओपन करने से पहले जो है अपना ऑनर एजेंट मैनेजर किन किन लोगों को नोटिस देता है? District magistrate, IBM, chief inspector, all of this. तो ऑल ऑफ दिस इसका राइट आंसर होगा। यह भी जो है हमारे एमसीक्यू क्वेश्चन में लिखा हुआ है हमारी बुक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many days before the starting operation, यानी कि माइनिंग ऑपरेशन स्टार्ट करने से कितने दिन पहले जो है अपना ऑनर एजेंट मैनेजर के द्वारा सूचना दी जाएगी? तो 30 दिन पहले। ऑप्शन नंबर ए एक राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है अपना what should be the minimum distance between the drinking water and the urinals, यानी कि मूत्रालय से जो है अपना ड्रिंकिंग वाटर की दूरी 6 मीटर से कम नहीं होना चाहिए। Option number C. नेक्स्ट है अपना dump and slope open cast mines, regulation number 108 का क्वेश्चन है, 37.5 डिग्री आएगा आपका जो है एंगल ऑफ रिपोज की बात कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, women employ as per mines act 1952। Mines act 1952 के द्वारा जो है वुमेन को किस किस टाइम पर एम्प्लॉय किया जा सकता है? सुबह 6 बजे से शाम के 7 बजे तक। Option number D right answer होगा। ये जो है सेक्शन नंबर 46 का क्वेश्चन है, हमारे एमसीक्यू बुक में भी मिल जाएगा। नेक्स्ट है अपना what is the stand for अपना FSL, flame safety lamp होता है, इसका right answer option number C है। ये हमारे जो गैस टेस्टिंग की बुक लिखी हुई है हमने, उसमें जो है इसका राइट आंसर लिखा हुआ है। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन आया था वो आया था पीएमई स्टैंड फॉर, पीएमई का फुल फॉर्म बताना है, तो पीरियोडिक मेडिकल एग्जामिनेशन इसका जो है right answer option number D होगा। नेक्स्ट अपना कि Khalistan is also called the killer gas, यानी कि खूनी गैस किसको कहा जाता है? कार्बन मोनोऑक्साइड को, ऑक्सीजन को, नाइट्रोजन को, या इनमें से कोई नहीं? तो इसका राइट आंसर होगा अपना कार्बन मोनोऑक्साइड। कार्बन मोनोऑक्साइड को जो है हम लोग खूनी गैस भी कहते हैं, किलर गैस कहते हैं, क्योंकि कार्बन मोनोऑक्साइड जो है बहुत ही खतरनाक होती है। इसकी परमिसिबल लिमिट होती है माइंस में पचास पीपीएम, पचास पीपीएम इसकी परमिसिबल लिमिट होती है दोस्तों। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो था क्वेश्चन नंबर 16, ये था अपना कि fire damp is related to, fire damp जो है किससे रिलेटेड है? क्या अपना ये सी एच फोर से है, यानी कि आपका जो है fire damp C H four से है, नेक्स्ट है एस ओ टू से, सी ओ टू से या एन ओ टू से। तो राइट आंसर है आपका C H four, option number A right answer होगा। Question number 17, duty of mining sirdar, inspection of working faces और inspection of go face, inspection of roadway. तो आपका जो है ये चारों काम करता है। Option number D is the correct answer होगा क्वेश्चन नंबर जो है आपका 17 का। ये क्वेश्चन जो है हमारे माइनिंग की एमसीक्यू बुक में लिखा हुआ है क्लियर कट। नेक्स्ट अपना आया था क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, गोफ इज प्लेस. गोफ जो है इनमें से किसको कहा जाता है? तो कोयला जहाँ से निकाला जा चुका है, यानी कि from where coal has been taken out, option number B इसको गोफ कहा जाता है। नेक्स्ट है अपना duty of mining sirdar, regulation number पूछा है। रेगुलेशन नंबर जो है आपका Miningsirdar का ड्यूटी कौन सा है दोस्तों? तो आप लोग जानते हैं option number C, regulation number जो है आपका अड़तालीस नंबर का रेगुलेशन है ड्यूटी ऑफ MININGSIRDAR का। नेक्स्ट है minimum age of competent person at 2017। आपको जो है सी एम आर 2017 के हिसाब से मिनिमम एज बताना है कॉम्पिटेंट पर्सन का। तो कॉम्पिटेंट पर्सन का हम लोग जानते हैं कि मिनिमम एज क्या होता है, वो होता है 20 साल। ट्रेनिंग के लिए 18 साल, ट्रेनिंग के लिए 16 साल हो सकता है। माइंस में एम्प्लॉय के लिए 18 साल, कॉम्पिटेंट पर्सन 20 साल, मैनेजर के लिए एज जो है आपका 23 साल रखी गई है दोस्तों। इसके बाद नेक्स्ट नंबर जो 21 नंबर का क्वेश्चन था वो था अपना workman inspector are appointed for discipline mining, electrical, mechanical, all of this. तो इसका राइट आंसर होगा अपना ऑल ऑफ दिस। माइनिंग से भी, इलेक्ट्रिकल से भी, मैकेनिकल से भी अपॉइंट किया जाता है वर्कमैन इंस्पेक्टर। नेक्स्ट है question SCAMP related to, SCAMP यानी कि strata control and monitoring plan, आपका रेगुलेशन नंबर 123। इसका जो राइट आंसर होगा रूफ सेफ्टी से रिलेटेड है, ना कि इनंडेशन और फायर से। आपका रूफ सेफ्टी ऑप्शन नंबर जो है ए आएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है maximum speed of the explosive van carry the explosive van should be. आपका जो एक्सप्लोजिव वैन की मैक्सिमम स्पीड क्या हो सकती है, मैक्सिमम स्पीड हो सकती है 25 किलोमीटर प्रति घंटा। ये जो है हमारा जो एमसीक्यू बुक है ना, उसमें क्वेश्चन में लिखा हुआ है, वो जो चैप्टर है यह mine explosive and blasting technique का चैप्टर है, इसमें हमने लिखा हुआ है इस कैंप के बारे में, रेगुलेशन में हमने क्लियर कट लिखा हुआ है, पूरी जानकारी आप लोगों को मिल जाएगी। नेक्स्ट है अपना Khalistan gas is related to white damp. White damp कौन सी गैस रिलेट करती है, क्या C H four, C O two या ऑक्सीजन या फिर सी ओ? तो इसका राइट आंसर है वाइट डैम्प यानी कि सी ओ, कार्बन मोनोऑक्साइड। इसका राइट आंसर होगा option number D. Next question है अपना in the second degree mines, underground mines for electrical welding return for the permission. Second degree और फर्स्ट डिग्री माइंस में माइंस के मैनेजर से परमिशन लिया जाता है। अगर थर्ड डिग्री माइंस है ना तो उसका जो परमिशन होगा वो होगा रीजनल इंस्पेक्टर से। दोस्तों जैसा ये क्वेश्चन लिखा हुआ है सेम हमारी एमसीक्यू की बुक में क्वेश्चन लिखा हुआ है, यानी कि हमको ऐसा लग रहा है कि हमारे क्वेश्चन को 100% कॉपी किए गए। 95% बच्चे बता रहे हैं कि कम से कम 90 प्लस क्वेश्चन जो है आपके सर कॉपी किए गए हैं और सेम टू सेम, ना कोई चेंजेस ना कोई परिवर्तन। दोस्तों अगर आप लोग मेरे साथ कोचिंग करना चाहते हैं तो मुझसे कांटेक्ट ज़रूर कीजिए। मेरा नंबर आप लोगों के सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। और ये अगर एमसीक्यू बुक लेना चाहते हैं जहां से ये क्वेश्चन पेपर आया है तो भी आप लोग मुझसे कांटेक्ट कीजिए। मेरा नंबर है eight nine eight two eight zero seven double three zero, nine four seven nine three one nine six zero four. ये जो है व्हाट्सअप नंबर है, आप लोग मुझे व्हाट्सअप कीजिए, कॉल कीजिए और आप लोग जो है इस बुक को लीजिए, क्योंकि 100% क्वेश्चन इस बुक से आ रहे हैं। तो दोस्तों आप लोग कांटेक्ट करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you friend, thanks for watching this video.